हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। तो आ चुकी हूं मैं एक और नई अपडेट के साथ। गाइस, हमारी प्यारी Shehnaz Gill के नाम का डंका बजा है BIGG BOSS OTT LIVE में। तो मैं आपको बताऊंगी कि पूरी बात क्या है, लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना। तो गाइस, सिद्धार्थ और शहनाज का नाम कई बार BIGG BOSS OTT में लिया गया है। सभी कंटेस्टेंट जैसे हमारे sidnaaz के भाई फ़ैन ही लगते हैं, हमेशा उनका नाम ज़रूर लेते हैं, चाहे कोई टास्क हो या फिर हो कोई कन्वर्सेशन, ज़रूर सिद्धार्थ और शहनाज का नाम आता है। जब सिद्धार्थ और Shehnaaz BIGG BOSS OTT पर पहुंचे थे तो उनके जाने के बाद भी कंटेस्टेंट के बीच sidnaaz को लेके काफ़ी सारी बातें हुई थी। कई सारी बातें लाइव में बताई भी गई थी और बहुत सारी चीज़ें सामने खुल कर आई थी। गाइस, ऐसा ही फिर से कुछ देखने को मिला है, शहनाज के बारे में बातें की गई है। यहाँ पर कन्वर्सेशन चल रही है नेहा, मिलिंद गाबा और प्रतीक के बीच में। ये तीनों बात कर रहे हैं कि बिग बॉस का कौन सा सीज़न है जो सबसे ज़्यादा हिट रहा और जिसे सबसे ज़्यादा याद किया जाता है। तो सभी ने एक साथ कहा शहनाज वाला बिग बॉस, शहनाज वाला सीज़न। मतलब किसी को बिग बॉस थर्टीन सीज़न ये याद नहीं था, लेकिन शहनाज वाला सीज़न सभी ने कहा, शहनाज वाला बिग बॉस सभी ने कहा। मतलब इन तीनों की बातों से तो यही लगा कि इन्हें बिग बॉस शहनाज के कारण ही वो याद है और उसे यादगार बनाया है शहनाज ने। और गाइज, अगर ये कन्वर्सेशन शहनाज सुनेंगी, इस बात को जानेंगी तो वो बहुत ज़्यादा खुश होंगी और कहीं ना कहीं इमोशनल भी ज़रूर हो जाएंगी, क्योंकि आपको याद होगा बिग बॉस थर्टीन में हमेशा ही शहनाज ये कहती थी कि इस सीज़न को मेरे नाम से जाना जाए। अच्छा, वो सीज़न जिसमें शहनाज आई थी, कुछ ऐसे ही इच्छा थी शहनाज की, उनका ड्रीम था जो कि अब पूरा हो चुका है। वैसे तो बिग बॉस ओटीटी में कई बार सिद्धार्थ और शहनाज का नाम लिया गया, लेकिन ये जो कन्वर्सेशन थी बहुत ज़्यादा खास थी शहनाज के लिए भी, और हम सबको भी गाइस ये जानकर बहुत अच्छा लगता है कि शहनाज को इस तरीके से याद किया जाता है और बिग बॉस को शहनाज के नाम से याद किया जाता है। तो गाइज़, आपका इस बारे में क्या कहना है comment सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे मेरे न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचे जल्द से जल्द। Thanks for watching guys.